नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुनील और आप देख रहे हैं अपना लोकप्रिय यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Sunil Jaswal Bibliophile. तो दोस्तों, अभी तक हम लोगों ने NCERT के चार चैप्टर कर लिए। दोस्तों, आज हमारा चैप्टर नंबर फाइव होगा, लेकिन इससे पहले मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ बताना चाहता हूं। दोस्तों, अगर आप लोग डी ग्रुप का एग्जाम तैयार कर रहे हैं या फिर आप छोटे लेवल का कोई एग्जाम तैयार कर रहे हैं या फिर आप कोई बड़ा एग्जाम तैयार कर रहे हैं, दोस्तों NCERT किताबें बहुत ज़्यादा जरूरी हो जाती हैं। दोस्तों, पहले जो प्रश्न पूछे जाते थे वो फैक्ट बेस्ड होते थे, लेकिन आजकल जो प्रश्न पूछे जा रहे हैं वो बेसिक पे भी ज़्यादा पूछे जा रहे हैं। तो वो फैक्ट बेस्ड प्लस बेसिक प्रश्न हो रहे हैं, जिसकी वजह से NCERT की किताबों की जो वैल्यू है वो बहुत ज़्यादा हो चुकी है। तो दोस्तों, इन किताबों को पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी है। दोस्तों, अगर आप लोगों के पास किताबें नहीं हैं तो इन वीडियो के माध्यम से आपकी पूरी हेल्प की जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं चैप्टर नंबर फाइव। चैप्टर नंबर फाइव हमारे पास दिया गया है राज्य, राजा और एक प्राचीन गणराज्य। दोस्तों, यहाँ पे एक स्टोरी क्रिएट की गई है। स्टोरी के माध्यम से आप लोगों को समझाने की कोशिश की गई है। चुनाव का दिन। दोस्तों, यहाँ से आपको थोड़ा सा हिंट मिल चुका होगा कि इलेक्शन के बारे में ये चैप्टर होगा। जब शंकरन उठा तो उसने देखा कि उसके नाना नानी वोट डालने जा रहे थे। दरअसल वह चुनाव केंद्र पर सबसे पहले पहुंचना चाहते थे। शंकरन जानना चाहता था कि आखिर वह इतने उत्साहित क्यों है। उसके नाना जी ने उसे जल्दी में समझाने की कोशिश की और कहा, आज हम अपने शासकों का चुनाव करने जा रहे हैं। दोस्तों, यहाँ पे स्टोरी जो क्रिएट की गई है, एक शंकर नाम का एक लड़का है, उसके नाना और नानी जो है वो वोट डालने के लिए सेंटर में जा रहे हैं और वो जल्दबाजी में उसको बताते हैं कि आज हम लोग अपने शासकों का चुनाव करने जा रहे हैं। तो उसके मन में प्रश्न पैदा हो गए हैं कि वो शासक क्या होते हैं और चुनाव क्या होता है, इस तरह के उसके मन में प्रश्न चल रहे हैं। तो देखते हैं कि आगे स्टोरी किस तरह से बनी है और किस तरह से इसमें लेसन को इन्होंने प्रोसीड किया है। तो चलिए, कुछ लोग शासक कैसे बने। लगभग लगभग 50 वर्षों से हम अपने शासकों का चुनाव मतदान के जरिए करते आ रहे हैं, लेकिन बहुत पहले लोग शासक कैसे बनते थे, हमने अध्याय फोर में ये पढ़ा है कि कुछ राजा संभवतः जन यानी लोगों द्वारा चुने जाते थे। दोस्तों, जो पहले राजा जो होते थे वो जन, ये शब्द काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जन किसके लिए प्रयोग किया गया है, जन शब्द जो है वो लोगों के लिए प्रयोग किया गया है और वो लोगों के द्वारा चुने जाते थे। परंतु करीब तीन हजार साल पहले राजा बनने की इस प्रक्रिया में कुछ परिवर्तन दिखाई दिए। तीन हजार साल पहले कुछ चेंज आया है, ये जो राजा बनते थे इनके प्रोसेस में कुछ चेंज आया है। तो वो क्या चेंज है इसके बारे में देखते हैं। कुछ लोग बड़े बड़े यज्ञों को आयोजित कर राजा के रूप में प्रतिष्ठित हो गए। दोस्तों, क्या करते थे राजा लोग जो थे वो बड़े बड़े यज्ञ करते थे और उसके माध्यम से वो अपने आप को राजा इस्टेब्लिश कर लेते थे। अब यहाँ पे देख लेते हैं कि वो यज्ञ वगैरह जो करते थे वो कौन कौन से यज्ञ करते थे। तो अश्वमेध यज्ञ एक ऐसा ही आयोजन था। दोस्तों अश्वमेध यज्ञ के बारे में आप लोगों ने शायद रामायण में भी सुना होगा, तो इसके बारे में देख लेते हैं। अश्वमेध यज्ञ एक ऐसा आयोजन था, इसमें एक घोड़े को राजा के लोगों को लोगों की देखरेख में स्वतंत्र विचरण के लिए छोड़ दिया जाता था। दोस्तों जैसे आप लोगों ने अगर रामायण देखी होगी तो उसमें लव और कुश एक घोड़े को पकड़ लेते हैं, उसके बाद तो वो जो घोड़े को पकड़ लेते हैं वो अश्वमेध यज्ञ का ही घोड़ा था। तो यहाँ पे हम लोग देख देख लेते हैं कि इसमें क्या बताया गया है। अश्वमेध यज्ञ एक ऐसा आयोजन था कि इसमें एक घोड़े को राजा के लोगों की देखरेख में स्वतंत्र विचरण के लिए छोड़ दिया जाता था। इस घोड़े को किसी दूसरे राजा ने रोका तो उसे वहां अश्वमेध यज्ञ करने वाले राजा से लड़ाई करनी पड़ती थी। अगर मान लो किसी ने वो रोक लिया, घोड़ा अगर किसी ने रोक लिया तो उसे फिर लड़ाई करनी पड़ती थी। अगर उन्होंने घोड़े को जाने दिया तो इसका मतलब ये होता था कि अश्वमेध यज्ञ करने वाला राजा उनसे ज़्यादा शक्तिशाली था। देखो दोस्तों इसमें क्या होता है, एक बार यज्ञ करते हैं, यज्ञ करने के बाद वो घोड़ा छोड़ते हैं, ऐसे फ्रीडम उसको स्वतंत्र छोड़ देते हैं घोड़े को। अगर मान लो कोई उस, उसे रोक लेता है तो फिर उसे रा, उस राजा के साथ लड़ाई करनी पड़ती थी। और जब वो लड़ाई होती थी, अगर वो लड़ाई में जीत जाता है तो फिर वो उसके अलग रिजल्ट होते थे, अगर वो हार जाता है तो फिर जो राजा यज्ञ कर रहा है उसको ही शासक मान लेते थे। इसके बाद उन राजाओं को यज्ञ में आमंत्रित किया जाता था। ये यज्ञ विशिष्ट पुरोहितों द्वारा संपन्न किया जाता था। दोस्तों ये लाइन काफी इंपॉर्टेंट है। इसके लिए उन्हें उपहारों से सम्मानित किया जाता था। अब क्या होता था कि यज्ञ वगैरह करते थे जो कि पुरोहित करते थे, ठीक है, और उनको उपहार भी, प्राइज सॉरी गिफ्ट वगैरह भी दिए जाते थे। अश्वमेध यज्ञ करने वाला राजा बहुत शक्तिशाली माना जाता था। अब उसने जो घोड़ा छोड़ा है वो किसी ने नहीं पकड़ा है, इसका मतलब ये हुआ कि बाकी जो राजा है वो उनसे एक तरह से हार चुके हैं, तो फिर उस राजा को बहुत ज़्यादा शक्तिशाली मान लिया जाता था। यज्ञ में आमंत्रित सभी राजा उसके लिए उपहार लाते थे, तो जो भी राजा आते थे उसके लिए गिफ्ट वगैरह लेके आते थे। इन सभी आयोजनों में राजा का मुख्य स्थान होता था। इसमें जो राजा होते थे उनका बहुत ज़्यादा मुख्य स्थान होता था। उसे राज सिंहासन या फिर बाघ की खाल के एक विशेष आसन पर बिठाया जाता था। अब जो राजा है उसे या तो राज सिंहासन पर बिठाया जाता था या फिर जो बाघ होती है उसकी खाल के एक विशेष आसन पर बिठाया जाता था। जैसे आपने देखा होगा भगवान शंकर जो है वो भी एक बाघ की खाल पे ही बैठते हैं। इस तरह से उनको एक विशेष मान दिया जाता था। युद्ध के क्षेत्र में राजा का सारथी ही उसका एक सहचर होता था और यज्ञ के अवसर पर वह यहाँ पे देख रहे थे यहाँ कि बीजों तथा अन्य गुण अन्य गुणों का गुणगान करता था। जो उसका सारथी होता था वो राजा के गुणगान करता था और राजा के सगे संबंधी खासकर उस उसकी रानियों तथा पुत्रों को भी कई छोटे छोटे अनुष्ठान करने होते थे। अन्य सारे आमंत्रित राजाओं का काम सिर्फ बैठकर यज्ञ की पूरी प्रक्रिया को देखना पड़ता। देखिए जो उनके जो उनके बच्चे होते थे वो भी थोड़े बहुत अनुष्ठान वगैरह करते थे, रानियाँ भी करते थे। और जो राजा आमंत्रित होते थे, जिनको इन्वाइट किया गया होता था राजा को, वो सिर्फ बैठते थे और उस जो जग जो यज्ञ चल रहा है उस पूरे प्रोसेस को उनको क्या करना था, देखना ही होता था। तो राजा के ऊपर पुरोहित, ये ये लाइन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, प्रश्न भी बन जाता है इसका। राजा के ऊपर पुरोहित पवित्र जल के छिड़काव के साथ साथ अन्य कई अनुष्ठान करता था। अब राजा के ऊपर पानी जो पवित्र जल है वो कौन छिड़काव करता था, वो पुरोहित करता था। और इस छिड़काव के साथ साथ वो कई सारे अनुष्ठान भी करते थे, अनुष्ठान मतलब यज्ञ वगैरह करते थे। विष अथवा वैश्य जैसे सामान्य लोग उपहार लाते थे, जिन्हें पुरोहित शूद्र मानते थे, उन्हें कई अनुष्ठानों में शामिल नहीं किया जाता था। दोस्तों यहाँ पे जो शूद्र होते थे उनको कोई भी यज्ञ वगैरह होता था उसमें उनको शामिल नहीं किया जाता था, लेकिन विष अथवा वैश्य जो थे वो राजा के लिए गिफ्ट वगैरह लेकर आते थे। इस यज्ञ में उपस्थित होने वाले की एक सूची बनाओ, पेशे के आधार पर वहां कौन कौन से वर्ग शामिल थे। तो शूद्र वगैरह नहीं थे तो फिर आप लोग समझ सकते हैं कि कौन कौन हो सकता है। तो यहाँ पे देख लेते हैं कि वर्ण वगैरह के बारे में यहाँ पे उन्होंने चर्चा की है, तो क्या क्या वर्ण थे, कैसे कैसे क्या क्या सिस्टम था उस समय, तो ये भी हम लोग पढ़ लेते हैं। चलिए, इस समय उत्तर भारत में खासकर गंगा यमुना के क्षेत्र में कई ग्रंथ रचे गए। ऋग्वेद ऋग्वेद के बाद रचे होने के कारण ये उत्तर वैदिक ग्रंथ कहे, कहे जाते थे। दोस्तों यहाँ पे एक बात की गई है कि उस समय उत्तर भारत में, नॉर्थ इंडिया में, खासकर गंगा यमुना के क्षेत्र में बहुत सारे ग्रंथों की रचना हो रही थी। और ऋग्वेद के बाद ऋग्वेद जो है वो सबसे पुराना वेद है और इसके बाद रचना होने के कारण उसे क्या बोला गया, उत्तर वैदिक ग्रंथ कहे गए। दोस्तों जो ग्रंथ ऋग्वेद के बाद रचे गए हैं उनको क्या बोला गया है, उत्तर वैदिक ग्रंथ कहा गया है। इनके अंतर्गत सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद अथवा अन्य ग्रह अन्य ग्रंथ शामिल है। तो उत्तर वैदिक काल में जो ग्रंथ, मतलब जो ऋग्वेद जो आपके पास वेद दिया गया है उसके बाद जो ग्रंथ रचे गए हैं उनको उत्तर वैदिक ग्रंथ कहा गया है। और ये जो बाद में ग्रंथ आए जैसे सामवेद हो गया, यजुर्वेद हो गया, अथर्ववेद हो गया या फिर दूसरे ग्रंथ हैं, इनको क्या बोलेंगे हम लोग, उत्तर वैदिक ग्रंथ। पुरोहितों द्वारा रचित इन ग्रंथों में विभिन्न प्रकार के अनुष्ठान और अन्य संपादन की विधियों विधियां बताई गई हैं। इसमें ये जो पुरोहित जो थे वो इन ग्रंथों की रचना करते थे, उसमें अनुष्ठान हो गए या फिर कोई संपादन की विधियां हो गई, इनके बारे में इन्होंने बताया है। इनमें सामाजिक नियमों के बारे में भी बताया गया है, ठीक है। तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट की तरफ जो हमारे पास दिया गया है। उस समय समाज में कई समूह थे, पुरोहित, योद्धा, कृषक, पशुपालक, व्यापारी, शिल्पकार, श्रमिक, मछली पकड़ने वाले, जंगल में रहने वाले लोग शामिल थे। उसमें बहुत सारे लोग रहते थे, चाहे वो पुरोहित हों, चाहे फिर योद्धा हों, कृषक हों जो खेती बाड़ी करते हैं, पशुपालक हों, पशुओं को पालते हैं, व्यापारी हों, शिल्पकार हों, श्रमिक हों, या फिर मछली पकड़ने वाले या फिर जंगल में रहने वाले लोग शामिल हों। बहुत सारे लोग थे। यहाँ कुछ पुरोहित तथा योद्धा वैभवशाली थे, वहीं कुछ कृषक और व्यापारी भी धनवान थे। अब यहाँ पे बात हो रही है कि कुछ एक पुरोहित हो गए या फिर योद्धा हो गए, वो क्या थे, या फिर कुछ कृषक हो गए या फिर व्यापारी हो गए, वो क्या थे, रिच थे, मतलब धनवान थे। दूसरी ओर पशुपालक हो गए, शिल्पकार हो गए, श्रमिक हो गए, मछली पकड़ने वाले हो गए, शिकारी तथा भोजन संग्राहक निर्धन थे, वो पुअर थे, वो गरीब थे। या पुरोहितों ने लोगों को चार वर्गों में विभाजित किया जिन्हें वर्ण कहते हैं। दोस्तों जो पुरोहित थे उन्होंने चार वर्गों में लोगों को विभाजित कर दिया था, डिवाइड कर दिया था, क्लासीफाई कर दिया था, जिसे क्या कहा जाता है, जिसे वर्ण कहा जाता है। उनके अनुसार प्रत्येक वर्ण के अलग अलग कार्य निर्धारित थे। पहला वर्ण ब्राह्मणों का था, उनका काम वेदों का अध्ययन, अध्यापन और यज्ञ करना था, जिनके लिए उन्हें उपहार मिलता था। दोस्तों यहाँ पे बात की गई है लोगों को डिवाइड करने की, ठीक है, लोगों को किस तरह से डिवाइड किया गया है उनके काम के बेस पे। अब यहाँ पे पहला वर्ण जो बनाया गया है उसमें बताया गया ब्राह्मण, ठीक है। ब्राह्मण जो थे वो वेदों का अध्ययन करते थे, जैसे आपके पास चार वेद हैं, ऋग्वेद, सामवेद, अथर्ववेद और यजुर्वेद। वो वेदों का अध्ययन करते थे, मतलब teaching करते थे और यज्ञ वगैरह भी करते थे, और जिनके लिए उन्हें उपहार भी मिलता था। अब दूसरा स्थान दिया गया है शासकों का, जिन्हें क्षत्रिय कहा जाता है, ठीक है। उनका काम युद्ध करना, लोगों की रक्षा करना था। अब जो दूसरे, दूसरे स्थान पे जो रखे गए हैं वो रखे गए हैं शासक। और शासक कौन कौन से हैं, जो कि काम, युद्ध करते हैं, ठीक है, जिनका काम क्या है, युद्ध करना है, लोगों की रक्षा करना है। और तीसरे स्थान पे जो रखे गए हैं, तीसरे स्थान पे मतलब जो तीसरे वर्ण में रखे गए हैं, उनका नाम है विश और वैश्य, ठीक है। इनमें कृषक, पशुपालक और व्यापारी आते थे। दोस्तों ये काम के बेस पे रखे गए हैं, इस चीज को आप लोग अंडरस्टैंड कर लें। क्षत्रिय और वैश्य दोनों को ही, क्षत्रिय और वैश्य दोनों को ही यज्ञ करने का अधिकार प्राप्त था। क्षत्रिय हो गए, वैश्य हो गए, इन दोनों को क्या है, यज्ञ करने का अधिकार था। वर्णों में अंतिम स्थान शूद्रों का था, इनका काम अन्य तीनों वर्णों की सेवा करना था। इन्हें अनुष्ठान करने का अधिकार नहीं था। प्राय औरतों को भी शूद्रों के समान माना जाता था। महिलाओं और शूद्रों को वेदों के अध्ययन का अधिकार नहीं था। दोस्तों यहाँ पे बात की गई है जो शूद्र लोग हैं, जो शूद्र हैं, ठीक है, उनको यज्ञ करने का वहां पे उस समय अधिकार नहीं था, औरतों को भी नहीं था। और औरतों को जो रखा गया है वो एक तरह से शूद्रों में ही रखा गया है। तो ये थे चार वर्ण जिनके बारे में हम लोगों ने पढ़ा। इसे मैं डिटेल में नहीं जाऊंगा, आप लोगों को समझ में आ चुका होगा। पुरोहितों के अनुसार सभी वर्णों का निर्धारण जन्म के आधार पर होता था। अब पुरोहित जो थे उनके अनुसार क्या था कि जो वर्ण थे वो किस बेस पे रखे गए थे, जन्म के आधार पर, जन्म के जन्म के बेस पे। उदाहरण के तौर पर ब्राह्मण माता पिता की संतान ब्राह्मण ही होती थी। उसमें अगर ब्राह्मण का बेटा है तो फिर वो ब्राह्मण ही होगा। बाद में कुछ लोगों ने अछूत माना गया, बाद में कुछ लोगों को अछूत माना गया। अछूत वर्गों में कुछ शिल्पकार, शिकारी तथा भोजन संग्राहक शामिल थे। साथ ही वे साथ ही इनमें वे लोग भी आते थे जो शवों को दफनाने या जलाने का काम करते थे। इन लोगों के संपर्क अपवित्र माना जाता था। दोस्तों यहाँ पे बात की गई है अछूत की, और अछूत वर्गों में कुछ शिल्पकार भी हो गए, शिकारी हो गए, या फिर बोहन, या फिर आपके पास भोजन संग्राहक, जिसके बारे में हम लोगों ने पहले पढ़ा है, खाद्य आखंटक जो संग्राहक थे इनके बारे में हम लोगों ने पहले पहले ही पढ़ा है। और साथ में उन लोगों को भी रखा गया जो शवों को दफनाते थे, जलाते थे, ठीक है। इन सभी का संपर्क, इन सभी का कॉन्टैक्ट जो था वो अपवित्र माना गया था। लेकिन दोस्तों यहाँ पे मैं अगर आप लोगों को अभी बता देता हूँ, अगर आप लोग 2020 में हैं तो इसके ऊपर आर्टिकल है, आर्टिकल 17 के थ्रू हम लोग किसी के साथ छुआछूत नहीं कर सकते हैं, तो ये हमारे संविधान में है। लेकिन उस समय ऐसा बनाया गया था, उस समय ऐसा था, लेकिन अभी जो है वो थोड़ा सा चेंज हो चुका है। कई लोगों ने ब्राह्मणों द्वारा बनाई हुई इस वर्ण व्यवस्था को स्वीकार नहीं किया। कुछ जो ब्राह्मणों के द्वारा बनाई गई ये वर्ण व्यवस्था थी, कुछ लोगों ने इसे एक्सेप्ट ही नहीं किया। कुछ राजा स्वयं को पुरोहितों से श्रेष्ठ मानते थे। अब इन्होंने ब्राह्मण जो थे, इन्होंने नंबर वन पे अपने आप को रखा हुआ था, नंबर दो पे शासकों शासकों को, और नंबर तीन पे वैश्य, नंबर चार पे शूद्रों को। अब राजा लोग जो थे वो स्वयं को पुरोहितों से ऊपर मानते थे, और कुछ लोग जन्म के आधार पर वर्ण निर्धारण सही नहीं मानते थे। कुछ लोगों को ये गलत लगता था कि जन्म के बेस पे ऐसा नहीं होता है, तो उस चीज़ को वो गलत मानते थे। इसके अतिरिक्त कुछ लोग व्यवसाय के आधार पर लोगों के बीच भेदभाव उचित नहीं समझते थे। दोस्तों कुछ लोगों को लगता था कि काम के आधार पर ऐसा नहीं होना चाहिए, जबकि कुछ लोग चाहते थे कि अनुष्ठान संपन्न कराने का अधिकार सबको हो, और कुछ लोग क्या चाहते थे कि सभी को होना चाहिए, अधिकार सभी को होना चाहिए, चाहे यज्ञ में होना चाहिए, किसी भी प्रकार के काम में सभी का अधिकार बराबर होना चाहिए। कई लोगों ने छुआछूत की आलोचना की। इस उपमहाद्वीप के पूर्वोत्तर के क्षेत्र जैसे कई इलाकों में सामाजिक आर्थिक असमानता बहुत कम थी। यहाँ पुरोहितों का प्रभाव बहुत प्रभाव भी बहुत सीमित था। दोस्तों ये था आप लोगों का चैप्टर, इसमें जो बताया गया था। लेकिन मेरा जो मानना है, मेरा मानना है कि मानवता जो है वो सबसे बड़ी चीज़ है। जन्म तो हम लोगों का कहाँ पे हो जाए ये हमें नहीं पता है, किस फील्ड में हो जाए, कहाँ पे हो जाए, किस घर में पैदा हो जाए हम लोग, वो हम लोगों को नहीं पता है। लेकिन हम लोगों को इतना पता है कि हम लोग इंसान हैं, तो इंसान से बढ़कर कुछ नहीं है। बाकी ये कैटेगरी वगैरह जो भी है एक तरह से हम लोगों के ऊपर स्टैंप लगा दी गई है, ठीक है। तो ये चीज़ को ना मानते हुए हम लोगों को मानवता को ज़्यादा मानना चाहिए, इंसानियत को ज़्यादा मानना चाहिए। इंसानियत से बड़ा मुझे लगता नहीं कि कुछ है। तो ये लेसन में दिया गया था जिसे पढ़ना हमारे लिए ज़रूरी था, तो हम लोगों ने इसे पढ़ा है। दोस्तों आप लोग क्या मानते हैं इस चीज़ के बारे में, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। लोगों ने वर्ण व्यवस्था का विरोध क्यों किया, लोगों ने जो वर्ण व्यवस्था थी इसका विरोध क्यों किया, तो ये आप लोगों को समझ में आ चुका होगा कि वहाँ पे लोगों के साथ गलत हो रहा था, इसलिए लोगों ने इस व्यवस्था को ठीक नहीं माना। अब हम बात करते हैं जनपद।
महायज्ञ को कराने वाले राजा अब जन के राजा ना होकर जनपदों के राजा माने जाने लगे। जनपद शब्द का अर्थ है जन के बसने की जगह होता है। कुछ महत्वपूर्ण जनपद मानचित्र फोर पृष्ठ नंबर 49 में दिखाए गए हैं। दोस्तों महायज्ञ जो करवाते थे राजा, अब वो जन के राजा ना होते थे, अब वो जनपदों के राजा माने जाने लगे। अब जनपद शब्द का भी कई बार पूछ लें तो आपको क्या पता होना चाहिए इसके बारे में। जनपद शब्द का जो अर्थ है वह जन के बसने की जगह, यहाँ पे लोग रहते थे, ठीक है। तो इसको हम लोग मैप में देखेंगे। इसके बाद पुरातत्वविदों ने इन जनपदों की कई बस्तियां की खुदाई की। दिल्ली में पुराना किला, उत्तर प्रदेश में मेरठ के पास हस्तिनापुर। दोस्तों महाभारत में आपने हस्तिनापुर शब्द सुना है तो इसके बारे में आप लोगों को समझ में आ चुका होगा कि उत्तर प्रदेश के मेरठ के पास हस्तिनापुर और एटा के पास अंतर अंतरजीखेड़ा इनमें प्रमुख है। खुदाई से पता चला है कि लोग झोंपड़ियों में रहते थे। जब वहां पे खुदाई की गई तो वहां पे पता चला कि लोग जो थे वो किस में रहते थे, झोंपड़ियों में रहते थे। मवेशियों तथा अन्य जानवरों को पालते थे। वे चावल, गेहूं, धान, जौ, दालें, गन्ना, तिल और सरसों जैसी फसलें उगाते थे। तो उस समय की जो फसलें हैं इनको आप लोग याद कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपके पास एक डायग्राम दिया गया है, इसके इसके बारे में पढ़ लेते हैं। चित्रित दूसरे पात्र, इस तरह के पात्रों में ज़्यादातर थालियां और कटोरियां ही मिली हैं। ये पात्र बहुत ही पतली सतह और सुंदर चिकने हैं। शायद इनका प्रयोग खास मौकों पर महत्वपूर्ण लोगों की को भोजन परोसने के लिए किया जाता था। जैसे दोस्तों हम लोग जो मिडिल फैमिली में रहते हैं तो जब भी हमारे घर में कोई गेस्ट आता है तो वहाँ पे हम लोगों ने उनके लिए कुछ स्पेशल बर्तन रखे होते हैं, कुछ स्पेशल चीज़ें रखी गई होती हैं। तो ये आपको यहाँ पे एक डायग्राम दिया गया है, आप लोग इसे देख सकते हैं। मैं इसे थोड़ा जूम कर देता हूँ तो आप लोगों को यहाँ पे दे, देख पा रहे होंगे इस चीज़ को। तो ये बर्तन जो थे वो जब कोई गेस्ट वगैरह आता था तो उसके लिए ये स्पेशल ओकेज़न पे इसको यूज़ करते थे। चलिए आगे चलते हैं। क्या इस सूची में तुम्हें किसी ऐसी फसल का नाम मिला है जिसका उल्लेख अध्याय तीन में नहीं है? ठीक है, तो अगर आप लोगों ने तीन तीन चैप्टर नहीं देखे तो प्लेलिस्ट में जाके उनको देख लें। दोस्तों अगर आप लोग सीरीज वाइज नहीं देखेंगे तो थोड़ा सा आपको फिर जो हिस्ट्री है वो थोड़ी सी बोरिंग फील होगी आपको, इसलिए आप लोग chapter number one two three four series में ही देखें। अगर आप लोगों ने ये इस वीडियो पे आ गए हैं तो कोई बात नहीं, इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग चैप्टर नंबर वन टू थ्री फोर तक जा सकते हैं। ठीक है, चलिए, लोग मिट्टी के बर्तन भी बनाते थे, उसमें लोग मिट्टी के बर्तन भी बनाते थे। इनमें कुछ दूसरे और कुछ लाल रंग के होते थे। इन पुरास्थलों में कुछ विशेष प्रकार के बर्तन मिले हैं जिन्हें चित्रित दूसरे पात्र के रूप में भी जाना जाता है। उस जब खुदाई वगैरह होती थी तो वहां पे बहुत सारे ऐसे बर्तन मिले हैं जिनको क्या बोला जाता है, चित्रित दूसरे पात्र। ठीक है, जैसा कि इनके नाम से ही स्पष्ट है, इन बर्तनों पर चित्रकारी की गई है। ये आमतौर पर सरल रेखाओं, ज्यामितीय आकृतियों के रूप में है। दोस्तों ये जो बर्तन वगैरह मिलते थे, जैसे आप लोगों ने कई बार देखा होगा कि लोगों ने अपने नाम लिखवाए होते हैं। जैसे दोस्तों कुश्ती वगैरह होती है तो कुश्ती वगैरह में आपने लोगों ने देखा होगा वहाँ पे बर्तन वगैरह होते हैं तो वहाँ पे नाम वगैरह लिखवाए होते हैं। तो इस तरह से उस समय भी लोग क्या करते थे, चित्रकारी करते थे। तो ये चित्रकारी जो होती थी एक तो सरल रेखाओं में होती थी और ज्यामितीय आकृतियों के रूप में भी होती थी।
चलिए आगे चलते हैं। आगे हमारे पास क्या दिया गया है, महाजनपद। महाजनपद के बारे में यहाँ पे बात की जा रही है। तो महाजनपद का हमने ऊपर पढ़ लिया है। करीब 2500 साल पहले कुछ जनपद अधिक महत्वपूर्ण हो गए थे। क्या हुआ कि 2500 साल पहले कुछ ही जनपद ऐसे थे जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गए थे, इन्हें महाजनपद कहा जाने लगा। मानचित्र चार में कुछ महाजनपदों को दिखाया गया है। अधिकतर महाजनपदों की एक राजधानी होती थी, कई राजधानियों में किलेबंदी की गई थी, अर्थात इन चारों और लकड़ी, ईंट और पत्थर की ऊंची दीवारें बनाई गई थी। दोस्तों ये जो महाजनपद थे इनकी एक कैपिटल होती थी, एक इनकी राजधानी होती थी। कई राजधानियों में किलेबंदी भी की गई थी, अर्थात इनके चारों ओर लकड़ी, ईंट और पत्थर की ऊंची दीवारें बनाई गई थी। दोस्तों जैसे मान लो कोई कैपिटल बना दी गई है, कोई राजधानी बना दी गई है, तो उसमें क्या किया गया, उसमें किलेबंदी कर दी गई है। किलेबंदी मतलब क्या मतलब हुआ, उसमें चारों ओर जो थे वो लकड़ी से बना देते थे और ईंट पत्थर की ऊंची दीवारें बना देते थे, ठीक है। ऐसा लगता है कि लोगों ने अन्य राजाओं के आक्रमण से डरकर अपनी सुरक्षा के लिए इन किलों का निर्माण किया था। कुछ राजा अपनी राजधानी के चारों ओर विशाल ऊंची प्रभावशाली दीवार खड़ी कर अपनी समृद्धि, दोस्तों ये डायग्राम भी दिया गया यहाँ पे, और शक्ति को भी प्रदर्शित करते थे। यहाँ पे डायग्राम देख लेते हैं दोस्तों। NCERT में काफ़ी अच्छे तरीके से बताया होता है और ये बहुत ज़्यादा एजुकेटेड पर्सनों के द्वारा किताबें लिखी जाती हैं, मतलब विद्वानों के द्वारा ये किताबें लिखी जाती हैं, तो इसलिए इन पे विश्वास करना बनता है, ठीक है। तो चलिए हस्तिनापुर की बात हुई थी तो ये आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं। मगध का भी हम लोगों ने पढ़ेंगे इसके बारे में। वैशाली आपके पास है, कौशाम्बी आपके पास है, अवंती आपके पास है, उज्जैन आपके पास है, ठीक है। इस तरह से ये कुछ महाजनपद थे। दोस्तों कई बार यहाँ पे ऐसे पूछ लेते हैं, सिंधु नदी, सिंधु नदी के बारे में देख लेते हैं। इसकी जो सहायक नदी है, सतलुज होगी, रावी होगी, चनाब होगी, झेलम होगी, तक्षशिला होगी, तो सॉरी झेलम होगी, ये इसकी ये सहायक नदी है, ठीक है। अब यहाँ पे बात करेंगे हम लोग गोदावरी नदी। दोस्तों इन डायग्राम्स को देखते रहना चाहिए। कृष्णा नदी, तुंगभद्रा नदी, पेनार नदी, कावेरी नदी, ये बंगाल की खाड़ी है, यहाँ पे महानदी है, ठीक है। और ये आपके पास राजगिरी है। तो इस तरह से आपके पास अवंती है, चंबा नदी है, गंगा नदी है, पंचाल है। तो इस तरह से हम लोगों ने यहाँ पे डायग्राम को देख लिया है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट की तरफ। इस तरह से किले के अंदर रहने वाले लोगों और उसके क्षेत्र पर नियंत्रण रखना भी सरल हो जाता था। इस तरह की विशाल दीवारें बनाने के लिए व्यापक योजना की आवश्यकता होती थी। दोस्तों जो बड़ी बड़ी दीवारें बनाई जाती थी इसके लिए बहुत ज़्यादा प्लानिंग करनी पड़ती थी और लाखों की संख्या में ईंटों तथा पत्थरों का इंतजाम करना पड़ता था। अब बड़ी बड़ी दीवारें बनानी थी तो उसके लिए ईंटें भी चाहिए, उसके लिए पत्थर भी चाहिए, तो इनका इंतजाम वगैरह वो पहले ही कर लेते थे। हज़ारों स्त्री पुरुषों तथा बच्चों ने इसके लिए अथक परिश्रम किया होगा। इनके लिए संसाधनों की आवश्यकता भी पड़ती होगी। दोस्तों इसके लिए आप अभी तो बहुत ज़्यादा इजी हो चुका है, अगर आप लोगों ने कुछ घर वगैरह बनाना हो या फिर आप लोगों ने कुछ बनाना हो तो इसके लिए सामान वगैरह भी आसानी से गाड़ियों के माध्यम से आ जाता है। लेकिन उस समय थोड़ा मुश्किल हो जाता था सामान वगैरह इकट्ठा करना, चाहे पत्थर इकट्ठे कर रहे हो, तो लोग उस समय बहुत ज़्यादा हार्डवर्क करते थे, खुद ही उन चीज़ों को ढोते थे। तो आप लोग देख पा रहे होंगे कि वहाँ पे उस समय के लोग जो थे वो काफ़ी ज़्यादा फिजिकल वर्क करते थे। तो इस तरह से वो इसलिए करते थे ताकि किले के अंदर वो इसलिए करते थे ताकि वो उस पर नियंत्रण रख सकें और बाहरी आक्रमण वगैरह जो भी करें उनसे उनका बचाव हो सके। अब राजा सेना रखने लगे थे। राजा क्या करते थे, सेना वगैरह जो थे वो रखना स्टार्ट कर दिया उन्होंने। सिपाहियों को नियमित वेतन देकर पूरे साल रखा जाता था। उस समय क्या हुआ, अगर सेना रखी है तो उनको वेतन भी दिया जाता जाएगा, तो उस समय उनको नियमित वेतन देकर भी पूरे साल उनको रखा जाता था। कुछ भुगतान संभवतः आहत सिक्कों के रूप में होता था और इन सिक्कों के बारे में तुम अध्याय आठ में भी पढ़ोगे, ठीक है। तो महाजनपदों के राजा ऋग्वेद में उल्लिखित राजाओं से किस प्रकार भिन्न थे, दो अंतर बताओ। तो ये आपके पास यहाँ पे डायग्राम दी गई है। उस समय के लोगों की अथक मेहनत आप लोग देख पा रहे होंगे। दोस्तों उस समय की जो उन्होंने मेहनत की है आज तक भी वो हम लोग देख पा रहे हैं, ठीक है। जैसे आप ताजमहल का एग्जाम्पल ही ले लें तो कितना पुराना है, कितनी मेहनत की होगी लोगों ने। कर टैक्स के बारे में देख लेते हैं। महाजनपद के राजा विशाल किले बनवाते थे और बड़ी बड़ी सेना रखते थे, इसलिए उन्हें प्रचुर संसाधनों की आवश्यकता होती थी। अब महाजनपद के जो राजा थे वो बड़े बड़े किले बनाते थे, उसके लिए फिर सेना भी बड़ी बड़ी लगती थी और उसके लिए फिर उनको रिसोर्सेज की भी जरूरत पड़ती थी, इसके लिए उन्हें कर्मचारियों की भी आवश्यकता होती थी, ठीक है। अतः महाजनपदों के राजा लोगों द्वारा समय समय पर लाए गए उपहारों पर निर्भर न रहकर अब नियमित रूप से कर वसूलने लगे थे। राजा क्या करते थे, अब बड़ी बड़ी सेनाएं रख ली उन्होंने तो उसका खर्चा भी चलाना पड़ेगा, उनको रिसोर्सेज की जरूरत भी पड़ेगी, तो इसके लिए वो क्या करते थे, अब उनको कर्मचारी भी चाहिए थे। दोस्तों इसके लिए अब वो क्या करना स्टार्ट कर दिया, अगर गिफ्ट वगैरह से जो काम चलेगा नहीं तो फिर उन्होंने टैक्स लगाना स्टार्ट कर दिया। तो अब वो जो टैक्स लगा रहे थे वो कैसे कैसे लगा रहे थे, फसलों पर कितना लगा रहे थे, लोगों पर किस तरह से लगा रहे थे, इसके बारे में पढ़ लेते हैं। फसलों पर लगाए गए कर सबसे महत्वपूर्ण थे क्योंकि अधिकांश लोग कृषक थे। उसमें फसल पे भी टैक्स लगाना उन्होंने स्टार्ट कर दिया और वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट था क्योंकि उस समय के जो लोग थे वो क्या थे, खेतीबाड़ी करते थे, कृषक थे। प्राय उपज का एक बटा छः भाग हिस्सा कर के रूप में निर्धारित किया गया था जिसे बाग कहा जाता था। दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि फसलों पे उस समय कौन सा कितना कितना कर लगाया जाता था, तो एक बटा छः भाग लगाया जाता था जो फसल होती थी और इसे क्या कहा जाता था, बाग। कारीगरों के ऊपर भी कर लगाए गए थे जो प्राय श्रम के रूप में चुकाए जाते थे। अब जो कारीगर थे उनके ऊपर भी टैक्स लगा दिए गए थे और इनको वो किस तरह से चुकाते थे, श्रम वगैरह करके, ठीक है, मेहनत वगैरह करके। जैसे कि एक बुनकर लोहार या सुनार को राजा के लिए महीने में एक दिन काम करना पड़ता था। आपको समझ में आ चुका होगा इसके बारे में।
पशुपालकों को जानवरों या उनके उत्पाद के रूप में भी कर देना पड़ता था। दोस्तों जो पशुपालक होते थे और जानवरों या फिर उनके उत्पाद के रूप में भी कर देना पड़ता था। तो जैसे आप लोग देख पा रहे होंगे कि मान लो बकरी वगैरह पालते होंगे या फिर भेड़ वगैरह पालते होंगे तो वो भेड़ का ऊन वगैरह देते होंगे, इस तरह से कुछ ना कुछ वो जो है वो कर के रूप में देते थे। व्यापारियों को सामान खरीदने बेचने पर भी कर देना पड़ता था। तो जो ट्रेडर होते थे, जो ट्रेडर व्यापार वगैरह करते थे, जब वो कोई चीज़ खरीदते थे या बेचते थे उस पर भी उनको टैक्स वगैरह देना पड़ता था। अखेटकों तथा संग्राहकों को जंगल से प्राप्त वस्तुएं देनी पड़ती थी। तो आप लोगों ने यहाँ पे देख लीजिए कि किस तरह से टैक्स वगैरह देते थे, ठीक है। अखेटक तथा खाद्य संग्राहक राजाओं को क्या देते होंगे, तो ये आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं या फिर आप खुद सोच सकते हैं। तो जो भी प्रश्न यहाँ पे राइज हो रहे हैं इनको आप लोग मन में सोचें कि क्या क्या था, और ये तभी आपके आप इनके आंसर तभी दे पाओगे जब आपने लेसन को सही तरीके से पढ़ा होगा। कृषि में परिवर्तन, अब एग्रीकल्चर में भी कुछ परिवर्तन आया होगा, तो वो क्या क्या परिवर्तन आया। इस युग में कृषि के क्षेत्र में दो बड़े परिवर्तन आए, दो सबसे बड़े चेंज आए। हल के फाल अब लोहे के बनने लगे। अब कठोर जमीन की लकड़ी के फाल की तुलना में लोहे के फाल से आसानी से जोता जा सकता था। इससे फसलों की उपज बढ़ गई। दूसरे लोगों ने धान के पौधों का रोपण शुरू किया, अर्थात खेतों में बीज छिड़क कर धान उपजाने की बजाय धान को पौ, धान की पौधे धान पौधे तैयार करके उनका रोपण शुरू किया गया। अब अब पहले की तुलना में बहुत ज़्यादा पौधे जीवित रह जाते थे, इसलिए पैदावार भी ज़्यादा होने लगी। इसे कमर तोड़ परिश्रम लगता था। ये काम ज़्यादातर दास दासी, भूमिहीन खेतीहर मजदूर कम कमकार करते थे। दोस्तों यहाँ पे अभी क्या हुआ है कि दो चेंज आए हैं। सबसे पहला चेंज जो आया है वो ये आया कि उस समय जो हल के फाल थे वो लोहे के हो गए, ठीक है। अब वो लोहे के हो गए तो इसका मतलब क्या हुआ कि वो मजबूत हो गए। अब कठोर जो ज़मीन होती थी उस पर भी जैसे बंजर ज़मीन है तो उस पर भी वो फाल चलाया जाता था और उस जो बंजर ज़मीन थी उसे भी खेती के लिए तैयार किया जाता था। और नंबर दो पे जो किया गया उसमें धान की जैसे बीज छिड़कते थे पहले वो, तो अब क्या कर रहे हैं वो उसकी रोपाई वगैरह कर रहे हैं, उसका रोपण शुरू कर दिया उन्होंने, जिसकी वजह से जो पौधे थे वो ज़्यादा बचना स्टार्ट हो गए। मतलब जो फसल होती थी, धान की जो फसल होती थी वो ज़्यादा होती थी, तो उस समय फिर मेहनत भी कम लगती थी। तो ये जो काम करते थे ये करते थे एक तो दास और दासी जो फिर भूमिहीन खेतीहर मजदूर थे, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोगों ने पढ़ लिया, समझ में आ चुका होगा आपको। अगर फिर भी आप लोगों को दोस्तों आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएं, क्योंकि जब भी आप कमेंट बॉक्स में अपनी राय रखेंगे तो मुझे वो फीडबैक के रूप में मिलेगा, और जब मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा तो उसमें फिर मैं बेहतर करने की कोशिश करूंगा और मुझे पता चलेगा कि आप लोगों के क्या व्यू हैं, इसमें क्या चेंज होना चाहिए। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर रखें, जिससे कि नेक्स्ट वीडियो जब अच्छे तरीके से बन सके।
और मैं आपके कमेंट जरूर पढ़ूंगा। क्या तुम बता सकते हो कि राजा इन प्रबंधनों को प्रोत्साहन क्यों देते होंगे? तो ये आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, सोच सकते हैं। अब हम चलते हैं सूक्ष्म निरीक्षण की तरफ। दोस्तों थोड़ा सा लेसन बचा है लेकिन काफ़ी इंटरेस्टिंग अभी आने वाला है, इसे छोड़ के आप ना जाएं क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से प्रश्न बनते हैं। मगध के बारे में हम लोगों ने अपने वहाँ पे ढूंढ लिया था। लगभग 200 साल के भीतर मगध सबसे महत्वपूर्ण जनपद बन गया था। 200 साल में जो मगध था वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट जनपद बन गया था। गंगा और सोन जैसी नदियां मगध से होकर बहती थी। को यातायात, जल वितरण और जमीन को उपजाऊ बनाने के लिए बहुत महत्वपूर्ण थी। अब क्या हुआ दोस्तों, मगध जो था वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया था क्योंकि उस समय जो नदियाँ थी वो उससे होकर जाती थी, तो उस समय यातायात हो गया या फिर जल का वितरण हो गया, जल का जो डिस्ट्रीब्यूशन है इसके बारे में हो गया, ज़मीन को उपजाऊ बनाने के लिए भी वो काफ़ी इंपॉर्टेंट नदियाँ हो गई थी। मगध का एक हिस्सा जंगलों से भरा था। इन जंगलों में रहने वाले हाथियों को पकड़कर उन्हें प्रशिक्षित कर सेना के काम में लगाया जाता था। दोस्तों जंगलों से हाथी पकड़े जाते थे और उनको ट्रेनिंग दी जाती थी और वो सेना के रूप में भी काम करते थे। यही नहीं, जंगलों से घर, गाड़ियां तथा रथ बनाने के लिए लकड़ी भी मिलती थी। अब जो जंगल थे वहां से रथ भी बनाए जाते थे, लकड़ी भी मिलती थी। इसके अलावा इस क्षेत्र में लोह अयस्क लोह अयस्क की खदानें हैं। दोस्तों मगध राज्य की बात हो रही है तो वो क्यों इंपॉर्टेंट होगा, इसके बारे में यहाँ पे बात की जा रही है कि उसमें नदियाँ जो थी वो इस रास्ते से होकर गुजरती थी, मगध से होकर गुजरती थी, जिसकी वजह से फसलें भी अच्छी होती थी और ज़मीन जो थी वो भी उपजाऊ होती थी। और उस समय जंगलों से हाथी पकड़े जाते थे, उनको ट्रेनिंग दी जाती थी सेना के रूप में, और जंगलों से घर हो गए, गाड़ियाँ हो गई, रथ हो गई, ये भी मिलता था। तो उस समय लोहे के अयस्क भी, लो, लोहे के अयस्क की खदानें भी वहाँ पे खोदी गई। मजबूत औजार और हथियार बनाने के लिए भी ये बहुत ज़्यादा उपयोगी थे। तो आप लोगों ने यहाँ पे भी देखा है। मगध में दो बहुत ही बहुत ही शक्तिशाली शासक बिंबिसार अजातशत्रु या फिर अजात शत्रु हुए। ठीक है दोस्तों, महात्मा बुद्ध के ऊपर यूट्यूब पे एक मूवी बनी हुई है, आप लोग उसे देख लें, उसमें बताया हुआ है बिंबिसार और अजातशत्रु के बारे में। तो ये उसमें बहुत ज़्यादा पावरफुल शासक थे। अन्य जनपदों को जीतने के लिए ये हर संभव साधन अपनाते थे। महापद्मनंद और महापद्मनंद एक और महत्वपूर्ण शासक थे। उन्होंने अपने नियंत्रण का क्षेत्र इस उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिम भाग तक फैला लिया था। बिहार में राजगृह, बिहार की जो हम लोग ऊपर बात कर रहे थे, में राजगृह, ये प्रश्न पूछा गया दोस्तों कि बिहार में राजगृह आधुनिक राज राजगीर कई सालों तक मगध की राजधानी बनी रही। दोस्तों जो राजगृह है, जिसे अभी मॉडर्न टाइम में राजगीर बोलते हैं, तो वो क्या थी, मगध की राजधानी थी। बाद में पाटलिपुत्र जो कि आज का पटना है, को भी राजधानी बनाया गया था। दोस्तों ये भी प्रश्न काफी बार पूछा गया है कि पाटलिपुत्र जो था वो किसका पुराना नाम था, तो वो था पटना का, और इसे भी कैपिटल बनाया गया था। दोस्तों अभी आपका लेसन खत्म होने वाला, थोड़ा सा ही बचा है, इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग पढ़ लेते हैं, और ये आपके पास यहाँ पे है, ठीक है।
2300 साल पहले भी, पहले की बात है, 2300 साल पहले की बात है कि मैसेडोनिया का राजा सिकंदर विश्व विजय करना चाहता था। दोस्तों सिकंदर के बारे में आप लोगों ने सुना होगा। तो 2300 साल पहले की बात है कि मैसेडोनिया का राजा जिसका नाम है सिकंदर, वो पूरे वर्ल्ड को जीतना चाहता था। पूरी तरह सफल ना होने पर भी वह मिस्र और पश्चिमी एशिया के कुछ राज्यों को जीतता हुआ भारतीय उपमहाद्वीप में ब्यास नदी के किनारे तक पहुंच गया। तब उसने मगध की ओर कुछ करना चाहा तो उसके सिपाहियों ने इनकार कर दिया। वह इस बात से भयभीत थे कि भारत के शासकों के साथ पैदल रथ और हाथियों की बहुत बड़ी सेना थी। दोस्तों जो सिपाही थे ना, उसके सिकंदर के जो सिपाही थे, वो उनके मन में एक तरह से डर पैदा हो गया कि इंडिया में जो शासक हैं उनके पास पैदल रथ और हाथियों की बहुत बड़ी सेना है। और दोस्तों यहाँ पे एक बात ये भी निकल के आती है कि जोशी ने भी उनके बारे में भविष्यवाणी की थी, जिसकी वजह से वो जो सिकंदर था वो आगे नहीं बढ़ पाया। ठीक है, तो वो तो पूरे वर्ल्ड को जीतना चाहता था, लेकिन यहाँ पे वो नहीं जीत पाया। दोस्तों सिकंदर और पोरस की लड़ाई तो आप लोगों ने सुनी भी होगी और इसके बारे में आपने एक सीरियल भी देखा होगा। दोस्तों जो मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ, फिल्मों का दे रहा हूँ, सीरियल का दे रहा हूँ, तो ये इसलिए दे रहा हूँ ताकि आप लोगों को आसानी हो सके आपकी स्टडी में। इन सेनाओं और ऋग्वेद में उल्लेखित सेनाओं के बीच में तुम्हें क्या कोई अंतर दिखाई देता है, कोई डिफरेंस दिखाई देता है? चलो अब यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं, बज्जी के बारे में देख लेते हैं। जैसे कि तुमने ऊपर पढ़ा, मगध एक शक्तिशाली राज्य बन गया था। उसके नज़दीक ही वज्जी राज्य था जिसकी राजधानी वैशाली बिहार थी। यहाँ एक अलग किस्म का शासक व्यवस्था थी जिसे गण या संघ कहते थे। दोस्तों यहाँ पे बात की गई है, वज्जी राज्य की बात की गई है और इसकी जो कैपिटल थी वो वैशाली थी और ये कुछ अलग किस्म का ही शासन व्यवस्था थी जिसे गण या फिर संघ कहते हैं। दोस्तों गण शब्द का प्रयोग कई सदस्यों वाले समूहों के लिए किया जाता है। गण शब्द जो है उसका प्रयोग बहुत सारे ग्रुप्स के लिए किया जाता है। संघ, संघ अर्थात संगठन, सभा। ठीक है, गण या संघ में कई शासक होते थे। गण या संघ में कई शासक होते थे। कभी-कभी लोग एक साथ शासन करते थे। क्या होता था कि लोग कई बार एक साथ शासन करते थे, जिसमें से प्रत्येक व्यक्ति राजा कहलाता था। ये सभी राजा विभिन्न अनुष्ठानों को एक साथ संपन्न करते थे। बहुत सारे राजा होते थे और वो फिर यज्ञ वगैरह करते थे और इकट्ठे ही उनको संपन्न करते थे। सभाओं में बैठकर ये बातचीत, बहस, वाद विवाद जरिए तय करते थे कि क्या करना है। जैसे ये क्या करते थे, सभाएं वगैरह करते थे और उसमें बैठकर बातचीत करते थे, बहस वगैरह करते थे, डिस्कशन डिबेट वगैरह करते थे और ये एक दूसरे से अपने विचार प्रकट करते थे और बताते थे कि क्या करना है और किस तरह से करना है। शत्रुओं के आक्रमण से निपटने के लिए वह मिलकर चर्चाएं करते थे। स्त्रियां दास कमकार इन सभाओं में हिस्सा नहीं ले सकते थे। अब आपने यहाँ पे भी देख लिया है कि स्त्रियां हो या फिर आपके पास दास हो या फिर जो काम कुम करते हैं उनको भी इस सभा में पार्टिसिपेशन करने के लिए मौका नहीं दिया जाता था। अब यहाँ पे देख लेते हैं हम लोग, बुद्ध तथा महावीर, जिनके बारे में तुम अध्याय छह में पढ़ोगे, दोनों ही गण या फिर संघ से संबंधित थे। बौद्ध साहित्य में संघ के जीवन का बहुत ही सजीव वर्णन मिलता है। महात्मा बुद्ध हो गए या फिर महावीर हो गए, इनके बारे में हम लोग लेसन नंबर सिक्स में पढ़ेंगे। ये दोनों जो यहाँ पे बात की गई है इनके बारे में, गण और या फिर संघ से रिलेटेड थे, इनके बारे में हम लोग आगे पढ़ेंगे, ठीक है। तो फिलहाल हम लोग जो पढ़ रहे हैं इसको देख लेते हैं। बजी संघ का वर्णन दीर्घ निकाय से लिया गया है। बजी संघ जो है इसका जो, इसके बारे में जो बताया गया है वो किसमें बताया गया है? दीर्घ निकाय में बताया गया है। दीर्घ निकाय एक प्रसिद्ध बौद्ध ग्रंथ है जिसमें बुद्ध के द्वारा किए गए व्याख्यान दिए गए हैं। इन्हें करीब 2300 साल पहले लिखा गया था। दोस्तों जो दीर्घ निकाय की बात की गई है इसमें महात्मा बुद्ध के बारे, महात्मा बुद्ध के जो उन्होंने उपदेश वगैरह दिए हैं, व्याख्यान वगैरह दिए हैं, इनके बारे में बताया गया है और ये 2300 साल पहले लिखा गया है, ठीक है। अजातशत्रु या फिर आपके पास अजातशत्रु बजी संघ, अजातशत्रु बज्जी संघ पर आक्रमण करना चाहते थे। उन्होंने अपने मंत्री बसकार को बुद्ध के पास सलाह के लिए भेजा। दोस्तों मैंने आपको बताया कि महात्मा बुद्ध की फिल्म बनी हुई है, उसे आप लोग देख लेना तो सारी स्टोरी आपके माइंड में बैठ जाएगी और आपके लिए बहुत ज़्यादा आसान हो सकता है ये, ठीक है। बुद्ध ने पूछा कि क्या बज्जी सभाएं नियमित रूप से होती हैं, उनमें सभी सदस्य उपस्थित होते हैं? जब उन्हें पता चला कि ऐसा होता है तो उन्होंने बज्जीवासियों तब तक उन्नति करते रहेंगे जब तक, देखिए जब वो उन्होंने अपने मंत्री को, जो अजातशत्रु थे उन्होंने अपने मंत्री को महात्मा बुद्ध के पास भेजा और वहाँ पे जब उनके पास गए, उनके मंत्री जब उनके पास गए तो महात्मा बुद्ध ने उनसे प्रश्न पूछे और जो प्रश्न पूछे उसमें उन्होंने कुछ सजेशन दिए जिसके बारे में यहाँ पे बातचीत की गई है। वे पूर्ण और नियमित सभाएं करते रहेंगे, ठीक है, आपस में मिलजुल कर काम करते रहेंगे, पारंपरिक नियमों का पालन करते रहेंगे, बड़ों का सम्मान, समर्थन और उनकी बातों पर ध्यान देते रहेंगे, ठीक है। बजी महिलाओं के साथ जोर जबरदस्ती नहीं करेंगे, उनको बंधक नहीं बनाएंगे, शहर तथा गांवों में चैत्यों का रखरखाव करेंगे, विभिन्न मतावली संतों का सम्मान करेंगे और उनके आने जाने पर कोई रोक नहीं लगाएंगे। बजी संघ अन्य महाजनपदों से कैसे भिन्न था, कम से कम तीन अंतर तो जरूर बताएं। दोस्तों अभी आपका लेसन खत्म होने वाला है, थोड़ा सा ही बचा है, तो थोड़ा सा पेशेंस रखें। सीखने के लिए हम लोगों को पेशेंस रखना बहुत ज़्यादा जरूरी है। चलिए, कई शक्तिशाली राजा इन संघों को जीतना चाहते थे, इसके बावजूद उनका राज्य अब से लेकर 1500 साल पहले तक चलता रहा। इसके बाद गुप्त शासकों ने गण संघ पर विजय प्राप्त कर उन्हें अपने राज्य में शामिल कर लिया। इनके बारे में तुम अध्याय दस में पढ़ोगे। दोस्तों इसमें बोला गया है कि कई शक्तिशाली राजा थे, इन्होंने संघों को जीतना चाहा था और इसके बावजूद उन्होंने क्या किया, अब 1500 साल पहले तक ये काम चलता रहा और उसके बाद गुप्त शासकों ने गण और संघ पर विजय प्राप्त कर उन्हें राज्य में शामिल कर लिया। गुप्त शासक जो आए उन्होंने क्या किया, ये जो संघ बने हुए थे, गण बने हुए थे, उन पे विजय प्राप्त कर ली और उसे अपने राज्य में शामिल कर लिया, जिसके बारे में हम लोग चैप्टर नंबर टेन में पढ़ेंगे। तो अभी आपका लेसन खत्म ही हो गया है, थोड़ा सा ही बचा है, बस ये एक ही पैराग्राफ बचा है, तो देख लेते हैं।
अपने एटलस में यूनान और एथेंस को देखो। लगभग 2500 साल पहले एथेंस के लोगों ने एक शासन व्यवस्था की स्थापना की जिसे प्रजातंत्र या फिर गणतंत्र कहते हैं। दोस्तों यहाँ पे बात हो रही है तो जीके का प्रश्न भी बन जाता है कि सबसे पहले प्रजातंत्र या फिर गणतंत्र कहाँ पे स्थापित हुआ था? तो दोस्तों ये हुआ था एथेंस में। और ये कब स्थापित हुआ था? 2500 साल पहले। ये व्यवस्था लगभग 200 साल तक चली। कब तक चली ये? 200 साल, मतलब 2500 साल पहले हुआ तो 2700 साल तक ये चली। इसके 30 साल से ऊपर उन सभी पुरुषों को पूर्णतः नागरिकता प्राप्त थी जो दास नहीं थे। अब यहाँ पे बात आ रही है कि उनको नागरिकता फुल रूप से सिटीजनशिप मिली हुई थी जो कि दास नहीं थे। दासों को ऐसी कोई भी फैसिलिटी नहीं दी गई थी। वहाँ एक सभा थी जो कि महत्वपूर्ण विषयों पर निर्णय लेने के लिए साल भर में कम से कम 40 बार बुलाई जाती थी। वहाँ वहाँ एक सभा बनाई गई थी जो सबसे इम्पोर्टेंट कोई भी अगर टॉपिक हो या कोई भी कोई विषय हो या सब्जेक्ट हो उस पर वो डिसीजन लेती थी और वो कम से कम साल में 40 बार बुलाई जाती थी। इस सभा में सभी नागरिक भाग लेते थे। शासकों के कई पदों पर नियुक्ति लॉटरियों द्वारा की जाती थी। सभी नागरिकों को सेना और नौसेना में अपनी सेवाएं देनी होती थी। अब यहाँ पे बात हो रही है कि इन सभाओं में सारे नागरिक, सभी नागरिक जो थे वो पार्टिसिपेशन करते थे और जो भी पार्टिसिपेशन करता था उनको सेना में फिर नौसेना में अपनी सर्विस देनी पड़ती थी। औरतों को नागरिक का दर्जा नहीं मिलता था। दोस्तों आप लोग देख पा रहे होंगे कि पहले तो उनको यज्ञों में शामिल होने की अनुमति नहीं थी और बाद में उनको सिटीजनशिप का भी दर्जा नहीं दिया जाता था। तो उस समय आप लोग देख सकते हैं कि औरतों की जो स्थिति थी वो किस तरह से थी। आप खुद डिसीजन ले सकते हैं इस, इस बारे में, और आप लोग ये भी डिसीजन ले सकते हैं कि क्या कंपैरिजन करके क्या उस समय जो औरतों की स्थिति थी या फिर जो अभी इस समय स्थिति है वो क्या सेम है या फिर उसमें कुछ डिफरेंस आया है या फिर अभी ग्रोथ हुई है। तो दोस्तों ये आपके ऊपर मैं छोड़ता हूँ इस चीज़ को। व्यापारियों तथा शिल्पकारों के रूप में एथेंस में रहने और काम करने वाले बहुत से विदेशियों को भी नागरिक अधिकार नहीं मिले थे। अब व्यापारियों को भी, शिल्पकारों को भी जो कि एथेंस में रहते थे या फिर काम करते थे, उनको, उन विदेशियों को भी नागरिकों या फिर सिटीजनशिप नहीं मिली थी। एथेंस में खदानों, खेतों, घरों और कार्यशालाओं में काम कर रहे दासों का भी नागरिक अधिकार नहीं मिले थे। तो आप लोग देख पा रहे हैं कि जिन लोगों को अधिकार नहीं मिले उसमें से कौन-कौन से लोग शामिल हैं। तो क्या एथेंस में वास्तव में जनतंत्र जनतंत्र था? तो क्या आपको लगता है कि एथेंस में सच्ची में वहाँ पे जनतंत्र था, डेमोक्रेटिक था, रिपब्लिक था? तो मुझे लगता नहीं कि ऐसा नहीं है, ठीक है, ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि डेमोक्रेटिक हो गया या गणतंत्र हो गया, राजतंत्र हो गया, उसमें सभी लोगों को समान रूप से अधिकार दिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे लगता नहीं कि एथेंस में उसमें पूर्ण रूप से जनतंत्र था। बाकी आपका क्या डिसीजन है आप लोग सोच सकते हैं, ठीक है। अब इसमें कुछ उपयोगी शब्द यूज़ किए गए हैं, इसके बारे में देख लेते हैं, इससे रिवीजन हो जाती है। उपयोगी शब्द राजा के बारे में पढ़ा, अश्वमेध यज्ञ के बारे में पढ़ा, वर्ण के बारे में पढ़ा, जनपद के बारे में पढ़ा, महाजनपद के बारे में हम लोगों ने पढ़ा, किलेबंदी के बारे में हम लोगों ने पढ़ा, सेना के बारे में पढ़ा, कर के बारे में पढ़ा।
पौधरोपण के बारे में पढ़ा, गण अथवा संघ के बारे में पढ़ा, प्रजातंत्र के बारे में पढ़ा। तो इस तरह से आपका ये लेसन था जिसे आप लोगों ने पढ़ा है और इसमें कुछ डेट्स दी गई होती हैं, उनको पढ़ना भी बहुत ज़्यादा जरूरी होता है। दोस्तों इसमें लास्ट आपके पास तिथि दी गई है नए शासक, लगभग तीन हज़ार साल पहले। जो नए शासकों की बात की गई है तीन हज़ार साल पहले की बात हुई है। महाजनपद लगभग तीन हज़ार साल पहले, सिकंदर का आक्रमण, दीघ निकाय का लेखन, ये भी हमने पढ़ा यहाँ पे लगभग दो हज़ार तीन सौ साल पहले। दीघ निकाय जो था यहाँ पे हमने पढ़ा था कि महात्मा बुद्ध के उसमें उपदेश वगैरह दिए गए थे, जो उन्होंने व्याख्यान वगैरह दिए गए थे, और इसकी जो रचना की गई है दो हज़ार तीन सौ साल पहले की गई थी, ठीक है, लिखा गया था इसके बारे में। गण और संघ राज्यों का अंत इसमें बताया गया है जो कि एक हज़ार पाँच सौ साल पहले हुआ है। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा है आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। दोस्तों अगर आप लोगों को लगता है कि इस वीडियो में और भी ज़्यादा इंप्रूवमेंट हो सकती है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। दोस्तों आप लोग इस वीडियो को लाइक करेंगे तो आपको भी अच्छा लगेगा, मुझे भी अच्छा लगेगा। और दोस्तों अगर आप लोग कमेंट करते हैं तो वो फीडबैक के रूप में रहेगा, जिसे मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में यूज़ कर पाऊंगा और अच्छे तरीके से वीडियो बना पाऊंगा। और दोस्तों आप लोगों से बिल्कुल हम्बल रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को उन लोगों तक पहुंचाएं जिनको एजुकेशन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। दोस्तों मेरा मकसद है कि सभी तक एजुकेशन पहुंचे। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा है आप अपने राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आप लोगों ने मुझे इतना समय दिया, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much दिल से।